हे गाइस वेलकम बैक तो आज की वीडियो में में लेके आई हूँ आपके लिए सेमसंग गलाक्सी S10 जो के काफी इंट्रेस्टिंग सा स्मार्टफोन होने वाला है 2019 में तो बने इस वीडियो में पूरी डिटेल में आपको बताता हूँ सेमसंग कामरा पिछले फोन सेमसंग गलाक्सी S9 जो के एक अच्छी से नहीं कर बाया उसके बाद सेमसंग अपनी पूरी मेहनत लगा रहा है सेमसंग S10 के बारे में तो यह कफी अच्छा फोन होने वाला है यहीं बात करें इसकी स्पेश्वी के इन बारे में तो यहां पे आपको मिलेगी 12GB की RAM वहीं पे आपको एक TV की स्टोरेज भी बात करें इसकी डिजाइन की तो डिजाइन कफी यूनिक होगा यहीं पे बात करें इसकी back panel की तो वही सेम जो टिपिकल सेमसंग का पैनल बात करें front panel true bezel less display आपको मिलेगी front में वहीं पे बात करें वहीं पे बात करें इसकी अगले फ्यून की feature की तो यह पहला सेमसंग का फोन होगा जिसमें आपको भी लेगा 3D scanning का option जो काम में ले सकते हैं यहां पे face unlock में जो काफी helpful रहेगा अब बात करते हैं स्मार्टफोन के camera की जो के पिछली स्मार्टफोन सेमसंग Galaxy S9 की तरह ही यह भी स्मार्टफोन camera की मामले में काफी अच्छा होगा बात करें primary sensor की तो यह आपको मिलेगा 12 MP का जो की variable aperture होगा जिसका aperture होगा F1.5 to 2.4 बात करें दूसरे तो यहां पे दूसरे sensor की बात करें यहां को मिलेगा super wide angle जो 16 MP का होगा aperture की बात करें तो वहां पे मिलेगा F1.9 वहीं तीसरे जो third यहां पे आपको sensor मिलेगा वह ओगा wide angle sensor जो के third sensor होगा जिसकी यहां पे 13 MP का होगा वहीं aperture की बात करें वो मिलेगा आपको F1.4 अब बात करें यह कौन से वेरिंड में आपको यह feature मिलेंगे तो यह आपको मिलेंगे S10 Plus में जो इनका high end smartphone होगा बात करें सिर्फ S10 की तो यहां पे आपको इस तरह के camera नहीं मिलेंगे अब बात करते हैं Samsung Galaxy S10 5G की support की तो यहां पे आपको 5G की support मिलेगी लेकन एक selected market में तो यहां बात करें सबसे पहले तो Samsung Galaxy S10 जो के company है South Korea की तो वहां पे South Korea में इसका पहले इस्तमाल किया जाएगा 5G का वहीं बात करें यहां पे South Korea की तो वहां के तीन बड़े carrier operator जो के 5G ला मार्च में तो बात करें यहां पे तो Samsung Galaxy S10 जो के 5G की support करेगा लेकन कुछ market में अब बात करते हैं Samsung Galaxy S10 की तो यहां पे इस smartphone में कुछ ऐसी चीज़े हैं जो के Samsung पहले कभी नहीं की जैसे कि यहां पे आपको मिलेगा वहीं पे आपको देखने को मिलेगा in display fingerprint sensor बात करें इस sensor क तो यह Qualcomm की तरफ से 3rd generation यहां पे sensor आपको मिलेगा तो वहीं बात करें इस sensor की तो यह काफी accurate और काफी first होगा जो के Samsung इसको provide करेगी अपने Samsung Galaxy S10 smartphone में वहीं बात करें तो यह Samsung Galaxy S10 जो के flagship phone होगा Samsung की तरफ से तो इस phone आपको देखने को मिलेगी AMOLED display जो के S9, S9 Plus सभी phone में Samsung के तो यहीं पे आपको front में आपको एक बड़ा सा होल भी जो के camera के feature होगा यहां पे 2-3 mm तक यह hole आपको दिखाई देगा जो के Samsung Galaxy S10 में माना जा रहा है वहीं बात करें तो यह एक तरह से camera होगा जो के Samsung Galaxy S10, S10 Plus में आपको दिखाई देगा अब बात करें प्रोसेसर की तो यहां पे Samsung Galaxy S10 में आपको देखने को मिलेगा Exynos 8090 प्रोसेसर वहीं पे आपको देखने को मिलेगा 3D Glass बात करें यहां पर इनकी प्रोसेसर की तो यहां पर आप को एशिया के बाहर अमेरिका में आपको देखने को मलेगा नहीं कहा जा सकता। वहीं बात करें तो कुछ रिपोर्ट यहां पर S10 में बताए जा रहा है यहां पर आपको अपर के तरफ कोल होगा वहीं बात करें तो यहां पर S10 PLUS में आपको न्यू इंफिनिटी जो के 5G Ready Phone होगा वहीं बात करें तो यह स्मार्टफून की प्राइस जहां तक लग रही है इन्फिनिटी जो न्यू इन्फिनिटी है वो काफी हाई होगी वहीं बात करें तो यहां पे इन्फिनिटी ओ जिसके प्राइस कम हो सकती है बात करें तो यहां पर आपको चार तरह के ने यहां पर डिवाइस आपको मिलेगी यहां पर बात करें तो पहला आपको मिलेगा सैमसंग S10 में यहां पर आपको दो तरह के यहां पर जिसमें होगी 5.8 इंच की इंटरे लेवल यहां पर मॉडल होंगे वो दो होंगे 6.4 इंच के जो के high-end model होंगे अवराल camera की बात करो तो यहाँ पर आपको front में दो camera आपको मिलेंगे वहीं back में आपको 3 camera मिल सकते हैं यहीं पर आपको dual sim का भी sport देखने के मिलेगा वहीं पर आपको fingerprint sensor जो के in display आपको देखने के मिलेगी जो काफी अच्छी होगी काफी बढ़िया होगी जो के Samsung काफी time से implement कर रहा था अपने smartphone वहीं पर बात करें अगली तो यहाँ पर कुछ benchmark लेग होई है जहाँ पर हमें यह पता चर रहा है के exynos और snapdragon में कितना फरक है यहाँ पर यह benchmark scoring है exynos के वहीं पर बात करें snapdragon के तो यहाँ पर आपको मलते है 362292 यहाँ पर snapdragon के on paper काफी जादा है यहाँ पर point है तो उस हिसाब से आप माँ सकते है snapdragon के काफी अच्छी यहाँ पर performance होने वाली है वहीं बात करें तो यह आपको screen 8K पर आपको यह screen sport करेंगी वीडियो के लिए काफी बढ़िया screen होने वाली है बहुत मुद्ध शुक्रेश वीडियो के देखने के लिए वीडियो आपको अच्छे लगती है लाइक करें सब्सक्राइब करें नमारी चैनल को और मुझे कमेंट सक्षिन में बताएं कि आप वेट करें स्टेन का यहाँ और इसकी प्राइस जो होने वाली है वो 70 के लगबग होगी और लांचिंग डेट जो है वो फैबरवरी मार्च में है तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तर